दोस्तों, मैं kls Kanhaiya आप सभी लोगों का sanskrit k2 classes में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। तो देख लीजिए, आज फिर आपकी एक न्यू डेट आई है और नए आयोग का गठन क्या है सच्चाई आयोग के बारे में बहुत लोग कहते हैं गठन हो चुका है, बहुत लोग कहते हैं अभी नहीं हुआ है, कुछ लोग कहते हैं अभी होने वाला है। बहुत सारे आपके मन में ही प्रश्न होंगे और बहुत सारी चीज़ें आपने देखी हुई। क्या क्या अहम बातें रखी गई हैं, क्या क्या होगा, कब होगा सुपर TET, ये सारी चीज़ें हम लोग अभी बात करेंगे, देखेंगे एक एक चीज़ पर, ठीक है। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि क्या सच्चाई है क्या नहीं है उन चीज़ों से लेकर। तो देखिएगा यहाँ पर ये लेटेस्ट अपडेट है और उम्मीद करता हूँ शायद आप लोगों ने ये चीज़ देखी होगी, ठीक है। नए आयोग से एडेड संस्थाओं में भी शिक्षक भर्ती होगी, ये मंत्री जी ने सीधा सीधा कह दिया है, ठीक है। इसके चलते आगे बात करें तो प्रयागराज उच्च शिक्षा मंत्री योगेंद्र उपाध्याय ने कहा कि उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग के जरिए बेसिक शिक्षा परिषद के अलावा क्या होगा, बेसिक शिक्षा परिषद के अलावा सहायता प्राप्त जूनियर हाई स्कूल, माध्यमिक विद्यालय एवं महाविद्यालय में शिक्षकों की भर्ती होगी। अर्थात कहने का मतलब ये जो आयोग गठित हो रहा है इसमें हाई स्कूल हो, माध्यमिक विद्यालय हो, महाविद्यालय हो, इन शिक्षकों की भर्ती होगी। लेकिन फ़िलहाल एक यहाँ पर फ़िलहाल की बात कर दी गई है, तो इस पर थोड़ा मैं चर्चा करना चाहूँगा कि जो राजकीय माध्यमिक विद्यालय हैं और डिग्री कॉलेज, कॉलेजों में शिक्षक भर्ती पहले ही की तरह उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग से ही होगी। वरना अब बहुत लोग कहते थे कि नहीं नहीं अब कोई आयोग नहीं, कोई कुछ नहीं, यूपीएससी जो कराती थी पहले वही कराएगी, जो राजकीय हैं, जीआईसी हैं, जीजीआईसी हैं और जो गवर्नमेंट पीजी कॉलेज हैं, ठीक है, उनकी मैं बात कर रहा हूँ। उसके बाद आगे अगर बात करें तो ये आयोग जो है बुधवार को, बुधवार को मीडिया से रूबरू उच्च शिक्षा मंत्री से कहा कि सात अगस्त से शुरू हो रहे विधानसभा, ये आपके लिए सात अगस्त, इस पर बहुत चर्चा चल रही होंगी। ये कह रहा है कि सात अगस्त से शुरू हो रहे जो विधानसभा के सत्र में नए आयोग का अधिनियम पारित हो जाएगा। अर्थात कहने का मतलब है जो बारह सदस्यीय टीम थी पहले, उसमें से एक का और बढ़ा दिया गया तो तेरह हो गए, मतलब बारह सदस्यीय टीम और एक अध्यक्ष, कुल मिलाकर तेरह लोग हैं। तो सबसे बड़ी चीज़ जो यहाँ पर कही गई है वो ये कही गई है कि यहाँ से लेकर आप यहाँ देख सकते हैं, ठीक है, पूरा का पूरा। ये आप मन में याद रखिए कि सत्र में नए आयोग का अधिनियम पारित हो जाएगा, मतलब कंप्लीटली ये फाइनल है कि अब आयोग का गठन हो चुका है बस सदन में अभी पारित ये भी लिखा कि हो जाएगा, मतलब केवल मोहर लगाना और साइन नहीं करना मंतव्य रह गया। एक आ, मतलब कह सकते हैं कि केवल केवल औपचारिकता रह गई है। अब इसके बाद बात करें, एक चीज़ और निकल के आ रही है जो मैंने कहा कि अब सच्चाई क्या है, तो आप लोग ये तैयार रखिए कि आप अगस्त में आपका जो है आयोग गठन हो जाएगा। ठीक है, ये बात आप मानते हैं, अगस्त में आयोग का गठन हो जाएगा। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आप ध्यान रखिए यूपी TET की चर्चा चलेगी। सबसे पहले यूपी TET, पीजीटी, टीजीटी जो फॉर्म पड़े हैं इनके एग्जाम डेट तुरंत आ जाएगी, अगस्त में आपके आने की संभावना है पूरी पूरी। ठीक है, इसका एग्जाम दो से तीन महीने में वो करा लेंगे, ये बिल्कुल एक्यूरेट है। दूसरी बात, बहुत लोग सुपर TET को लेकर बात करेंगे, एक मिनट, सुपर TET को लेकर बात करेंगे तो हम्म, क्या हो गया, ठीक है, एक मिनट, क्या, तो सुपर TET को लेकर बात करें तो मैं ये भी कहना चाहूँगा कि आप लोग जो लोग सुपर TET के बारे में सोच रहे हैं, ठीक है, सुपर TET यहाँ पर देखिए, तो सुपर TET के बारे में अगर बात करें तो सुपर TET भी जल्द आएगा, यूपी TET हो जाएगा, सी TET आप, मैं कहना चाहूँगा कि आप लोग सी TET पर विशेष ध्यान दीजिएगा। सी TET आपका क्लियर होगा तो सुपर TET में बात हो जाएगी, क्लियर हो जाएगी। ठीक है, अहम, अरे यार क्या जो अहम बातें हैं, अहम बात की अगर बात करें, तीसरी बात मैंने यहाँ पर डाली है आपकी हेडिंग में कि क्या क्या अहम बातें हैं, तो इसमें जो PGT, TGT, super TET, UP TET की जो एग्जाम लटके हुए हैं या होने वाले या नोटिफिकेशन आने वाले हैं, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पर उन्होंने सीधी सीधी सात अगस्त को मद्देनज़र रखते हुए सीधा कह दिया गया है। ठीक है, तो इसलिए मैं बात कर रहा हूँ कि आप लोग पढ़ाई में लग जाइए, कोई अब संशय नहीं है, कोई भ्रमित करने वाली ये न्यूज़ नहीं है कि बहुत लोग बहुत पहले से भ्रमित चल रहे हैं कि अब होगा, अब होगा, अब होगा, लेकिन फाइनली अब हो चुका है। इसलिए मैं आपको एक बार फिर कह रहा हूँ। और एक नई चीज़ यहाँ पर फिर निकल के आ रही है, जो लोग डी एल एड में प्रवेश के लिए फिर बढ़ेगी आवेदन तिथि, तो उम्मीद ये बढ़ेगी नहीं, बल्कि उम्मीद है कि ये कम से कम पाँच दिन की ये तिथि बढ़ जाएगी। जो लोग करना चाह रहे हैं तो वो बिल्कुल। और यहाँ पर एक मैं बता रहा हूँ आपको, एक मिनट यहाँ पर देखिए, सीटें आपकी हैं दो लाख तैंतीस हज़ार तीन सौ पचास, फॉर्म पड़े हैं एक लाख तैंतीस हज़ार छः सौ तीन। ठीक है, इतनी बुकेट सीटें वही हैं। तो जो लोग बीटीसी करना चाह रहे हैं या अभी का डीएलएड जो रूप चल रहा है वो करना चाह रहे हैं तो कर सकते हैं। अन्य विश्वविद्यालय के स्नातक का परिणाम घोषित नहीं हुआ है। ऐसे में परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने क्या किया है, डेट बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं इसलिए, ठीक है। तो थैंक यू सो मच. इसीलिए मैं आपके सामने आया हूँ कि आप इन चीज़ों पर विशेष ध्यान दें और जो लोग सोच रहे हैं मन में कि अब पढ़ें कि ना पढ़ें, क्या करें, तो वो अब दिमाग में डाल लें कि अब आपको केवल केवल पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना है, पढ़ना। चारों टॉपिक जो आपकी हेडिंग लिखी, चारों इम्पोर्टेंट हैं, चारों पर विचार विमर्श है, बहुत ही अच्छे तरीके से एनालाइज करके आपको बता दिया है। अब आपकी मर्जी कैसे क्या करेंगे, ठीक है। Thank you so much, bye bye, take care.